नमस्कार आप देख रहे हैं से टीवी और मैं हूँ आप इसाथ विजदा गोश्ट आईए करते हैं खबरों की शुरुवात सबसे पहले नज़र डालते हैं आज के हैटलाइन्स पर देश भर में कोवीड टीका करन अभ्यान की हुई शुरुवात भागलपूर में डीएम ने फ्रेंट लाइन वरकरों का फूल देकर बढ़ाया होस्ला राज्य में ट्रक मालिकों की अनिशत कालीन हर्ताल जारी ट्रकों के चक्का जाम से विवसाई प्रभावित पद्वार ग्रहन करते ही एक्षन में दिखे बी ए यू के कुलपती कहा बिहार के किसानों को सामुदाईक रेडियो से मिलेगी खेतिवाडी की जानकारी दूल वेफसाई हत्याकान मामले में आरोपी के परीजनों ने निस्पक्ष जांच की की मांग सड़क जाम कर किया प्रदर्शन और भाजपा के राष्ट प्रवक्ता पहुंचे भागलपुर बिहार विधान परिसत का उमिद्वार बनाई जाने पर कारिकरताओं नहीं जताई खुशी अब खबरे विस्तार से COVID-19 महमारी को लेकर पूरी दुनिया में मचे कोहराम के बाद से जहां लोग भय के महौल में जीवन जीने को विवश हो गए वही कड़ी महनत और निरंतर प्रयास से विशशग्यों की टीम ने वैक्सीन तयार किया जिसको लेकर शनिवार को पीएम नरेंद्र मोधी ने दिल्ली से COVID-19 के वैक्सीन की शुरुवात रिमोट के माध्यम से की इसे के साथ देश भर में टीका करन अभ्यान की शुरुवात हो गई वही बात अगर भागलपूर की करे तो जिले में बनाए गए सभी 10 COVID-19 सेंटर में भी टीका करन की शुरुवात हो गई है जिले में सबसे पहले COVID-19 नीची अस्पताल मंगलम में बनाए गए सेंटर पर डॉक्टर सुमित कुमार चोहान को लगाया गया वही सदर अस्पताल COVID-19 सेंटर पर डेटा इंटरी ओपूरेटर देवाशीश पांडे को पहला ठीका दिया गया जवाहलाल लेहरू मेडिकल कॉलिज अस्पताल के COVID-19 सेंटर पर स्टाफ नर्स विभारानी नातनगर में जी एनेम पिंकी कुमारी नौगच्या अस्पताल में आशाकारिकर्ता, कुमारी सुधा, नरायनपुर में डॉक्टर अंकिर तिवारी सुल्तानगंज रेफरर अस्पताल में लैब टेक्नीशन अमित कुमार जगदीशपुर में एनेम अर्चना कुमारी को COVID-19 की पहली वैक्सीन दी गई वहीं डीम सुबरत कुमार सेन भी माया गज अस्पताल समेट कई टीका करन केंद्र का निरिक्षन करने पहुँचे जहां डीम ने स्वास्तकर्मियों के साथ जिलावासियों को वैक्सीन को लेकर किसी प्रकार के अफवा से बचने की बात कही साथ ही कहा कि टीका पूरी तरह से टेस्टेड है और इससे डरने की कोई जरूरत नहीं है इसलिए अपनी बारी के अनुसार सभी लोग कोरोना को मात देने के लिए वैक्सीन लगा कर अभ्यान को सफल बनाने में सहीयोगी भी बने इधर अस्पतार अधीकशक डॉक्टर एके भगत कोविड-19 के नोडल पतादीकारी डॉक्टर हीमशंकर शर्मा समेथ कई चिकित्सक की मौजूदगी में स्वास्त कर्मियों को वैक्सीन लगाया गया कर आगे आने वाले दिनों में भी चलेगा और जो हम लोगों की तैयारी है सभी साइट्स पर वह अधना मुकंमल तैयारी है तो किसी को भी घवराने की अैसंका कुले करके व्यक्षिनेशन साइट पर आने की जड़ी करकारी जो यह भी जतीती हो गई थी कि उससे मिजात पाने के लिए ये कोसिस की जा रही है। लेकिन यह जो वैक्षिनेशन दिया जा रहा है, इसका लाव हमें, बैड़ मेने के बाद ही मिलने वाला है। पहले डोज के बाद 28 दिन में फेल डोज पड़ेगा। उसके दो हपते के बाद ही हम लोग यह जो हमारा जो एंटी बड़ी बॉड़ी में डेवलप करना वो करेगा इस आज के दिन मरतवर्श के इतिहास में जहां तक स्वास्ति व्लाग की बात है स्वास्ति कारिक्रमों की बात है यह एक यग्य है और इस यग्य की शुरुवात आ लेके ना किया कि तभी सफल होगा जब लोगों में इस बात की भावना जगेगी और लोग यहां आएंगे वैक्सिन लेने के लिए चिर प्रशिक प्रशिक प्रशिक्षित जो लों का सम्थिये था कि हम कोवीड का वैक्सिनेशन का जो कि हम लोग बहुत नौ महीने से इंति बात किये हैं पुर्णिया खगडिया सहरसा समेत दरजनों जिले शामिल है और इस आंदोलन से 5 लाग च्रकों का परिचलन बादित होगा पुल चुड़ जाएगा उससे जादा लोट सीमेंट लेके चल रहा है उसको परमिसन है पर गिटी बालू में खास जातियों को ध्यान में रखते हुए नितिश कुमार का यह फैसला है पार पंद्रया तारिक के मधरात्री से बिक्रम शिला सेतु जाम जोन में हम लोग आकर गेरा डालो डेला डालो का कारकरम बिहार ट्रकोनर एससियेशन के बहिनर तले कर रहे हैं और इसमें से लगबग हमारे बिक्रम सिला सेतु जाम में खगरिया, बेगु सराय, सहरसास, मधेपूरा, पुर्णिया, ररिया, कटियार, भागलपूर, बांका यह सब लोग इस जो पदबार ग्रहन करने के बाद बिहार कृषी विश्विद्याले सब और के कुलपती, डॉक्टर आर के सोहाने काफी एक्शन में नजर आए, शनिवार को कुलपती ने कृषी विग्यानी को अधिकारियों और मीडिया करिमियों के साथ वार्ता कर बी एए यू की उपलबद साथ ही ड्रोन से टेटा कलेक्शन की तयारी जारी है, इसके साथ ही सामुदाइक रेडियों के माध्यम से सभी गाओं में खेती बाड़ी की विधी, किसानों को दी जा रही है वार्ता करम में प्रोजेक्टर के माध्यम से क्रिशी शोल, किशान ग्यान रत, एफेम ग्रीन, यूट्यूब चैनल, सब उमंग, सब स्वाम लंबी, किसान चौपाल, कारिक्रम समेथ कई योजनाओं का उद्देश बताया गया वही प्रभारी कुलपती डॉक्टर आरके सोहाने ने प्रेस कॉन्फरेंस में विहार क्रिशी विश्विद्याले की ओर से किसानों के लिए चलाई जा रही विभिन कारिक्रमों की जानकारी विस्तार पूर्वक दी कुलपती ने बताया कि बी ए यू में राष्ट और अंतरराष्ट प्रोजेक्ट पर काम किये जा रहे हैं जिससे भविश में किसानों को काफी लाव मिलेगा वहीं डॉक्टर कुलपती आरके सोहाने ने कहा कि बी ए यू के अधीन संचालित कृशी विज्ञान केंद्रो एवं उसके शहत्र अधिकार में चल रहे जलवायू अनुकूल कृशी कारिक्रम के तहत गाउ में प्रतेक मा के प्रतम मंगलवार को जल जीवन हर्याली प्रशे स्टेट में सीट की होम डिले होगी और इसकी बड़ी सफलता हुई थी इस मौडल को बिहार सरकार ने भी लागू किया और बिहार सरकार के इस मौडल को पूरे स्टेट कंट्री में लागू करने के लिए निर्देश भारस सरकार ने दिया था तो हम लोगों ने यह निर्ण भागलपूर में बेते दोनों बरारी थाना शेत्र में हुए दूद्वेफसाई प्रदीव यादव हत्यकान मामले में नामजद आरोबी प्रमोध यादव वे उनके पुत्र सुमित यादव और अमित यादव के परीजन उने शनिवार को बरारी थाना प्रभारी के खिलाफ म उन्होंने बरारी थाना अध्यक्ष दुआरा जांच को भटकाने का आरोप लगाते हुए थाना प्रभारी प्रमोजशा के खिलाव जमकर नारेबाजी की वही मामले में अभ्यूक्त सुमित यादव के भाई अमरजीत ने कहा कि बरारी पुलिस कुछ दबंग राजनेताओं क दवाब में आकर उनके पिता वे भाई को निर्दोश होते हुए भी जेल भेजना चाहती है उन्होंने गोपालपुर विधायक गोपाल मंडल पर पूरे परिवार को फसाने का सीधा आरोप लगाया है साथी नियायाले और जिला पुलिस कप्तान नितीशा गुडिया से माम कि निश्बक्स तरीके से जोंच नहीं कि जा रही है कि इस मामले की जांच की बात कर रहा है परारी थना में जो एक हत्या के मौमले में जबरदस्ती विधायक एबम नेताओं के प्रेसर में अमीद कुमार उनके बाही अमीद कुमार एबम बाजपा के राश्ट प्रवक्ता और पूर्फ के इंद्रियम मंत्री सेयद शहनवाज हुसेन को पार्टी ने बिहार से मलसी का कैंडिडिट पनाया है जिसको लेकर शहनवाज हुसेन के समर्तकों में उत्सा का महौल है लंबे समय से पार्टी के राश्ट प्रवक्ता की जि भागलपूर के पूर्फ सांसद और भारतिय जंता पार्टी के राश्ट पवक्ता सैयद शहनवास हुसेन शनिवार को पिरपैती पहुंचे इस दोरान पूर्फ सांसद का बाखरपूर बसंत पूर्फ सहेत अनि जगाहों पर भाशपा और NDA कारे करताओं ने जोरदार स्वा किया वहीं पूर्फ सांसद ने दिवंगत भाशपा नेता घंशाम पांडे के घर जाकर उनके तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर उन्हें शद्धान जली दी मौके पर पिरपैती विधायक इंजीनियर लरन कुमार, कहलगाउं विधायक पवन कुमार यादव, विवेकरन गुपता समेट पाची के कई कारेकरता मौझूद रहे वक्त हो चला है एक ब्रेक का मिलते है छोटे से ब्रेक के बाद पर जाद के भी किलिफ ठीक ब्रेक प्यादि झाल झाल मन की उदासी, नस, सिरदर्द, हिस्टीरिया, पागलपन, मिर्गी, अनिंद्रा, शेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब, गांजा, भांग, ड्रक्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज हीतू शंपर्क करे भागलपूर इस्थित आनंद क्लिनेक जो कलसंटेंट निरो साइकाटरिस्ट, सेक्सोलोजिस्ट, डी एडिक्सन थेरेपिस्ट के मसहूर डॉक्टर रिशी आनंद की देख रिखमी की आ जाता है। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है बढ़ते है अगले खबर की ओर। अगले कुछ दिनों में स्टेशन की दक्षिनी प्रवेश दुआर को खोल दिया जाएगा। उदर थानेदार अर्विंद कुबार ने सर्पी से मुझाहिदपूर साइड के लिए भारी पुलिस बलों की तैनाती की मांकी, मौकेपल स्टेशन निदेशक, स्वपनिंदास, स्टेशन अधीक्षक, समर कुमार सिंग, संके अध्यक्ष, विश्नु खेतान, समेत अन्य स्टेशन कर्मी, पुलिस बल, आर्पी एफ और जे आर्पी के जवान मौजूद रहे। नौव वर्ष को लेकर आज भागलपुर इलवे स्टेशन पर आर्पी एफ जी आर्पी रेल परसाथन के अंदरी रेलवे रेल यात्री शंके संयुक्त अत्वधान में मिलन्स अमहारों का आयोजन के अध्या, जिसमें हमारे अस्थाने जिला परसाथन के तमाम सभी स्थान अध्यक्ष को भी स्कारिकरम में सम्दित किया गया और लोगों के बीच में जब प्रेन में लोग यात्रा करते हैं, किसी परकार की कोई घटना दुरगटना हो जाती है, उस बीच में जिला परसाथन का भी काफी सहुग रहता है, इसमें किसी परकार की जो समस्या ना हो, इ अरुन कुमार यादव ने नोगच्या पार्टी कार्याले में शनीवार को समवधाता सममेलन को संबोधित करते हुए कहा कि चुनाफ के बाद नोगच्या में हत्या, लूड, बलतकार, अपरन और रंगदारी की घटनाए चरम पर हैं। अपरादियों को संगरशन देते हैं। दुरुस्त करने की बात कही। अस्पतार में कई कर्मी के अनुपस्तित होने पर विधायक ने चिकिस्ता पतादिकारी उशा कुमारी से कई सवाल जबाव किये, जिसके बाद उन्होंने OPD रजिस्टर को जब्द कर लिया। और सक्त लहजे में CSA शिकायत करने की बात कही। निरिक्षन के बाद विधायक ललित मंडल ने कहा कि कर्मियों की लेट लतीफी के कारण मरी जोक्यों परिशानी होती है। नातनगर बीडियो शिप शंकर रॉय की निगरानी में शनिवार को रेफ्रे अस्पताल नातनगर में कोरोना का ठीका लगाया गया। इस दोरान कोरोना का वैक्सीन लेने के लिए शेयनित स्वास्त कर्मियों में काफी उच्सा देखा गया। रेफ्रे अस्पताल नातनगर में जी एनेम पिंकी कुमारी ने कोरोना का पहला ठीका लिया। ठीका करन के पूर्व अस्पतालों में पिये मोधी के संबोधन को प्रोजेक्टर के माध्यम से प्रसारित किया गया था। जहां अस्पताल कर्मियों ने पिये मोदी के संबोधन को सुना, अस्पताल में वैक्सिनेशन के लिए आए दिव्यांगों के लिए वीलचेर की विवस्था भी की गई थी वहिके इंदरकान इरिक्षिन करने सिविल सर्चें डॉक्र विजे कुमार सिंग नातनगर रेफ्रल अस्पताल पहुंचे और उन्होंने ट्रीका करन के साथ अब्जर्वेशन रूम का भी चायसा लिया बरते शीत लहर और ठंड के प्रकोप को देखते हुए सुल्तान गल्ज की छात्रा कोमल कुमारी दीपा कुमारी और मंजीत कुमार ने अजगयविनात मंदर और स्टेशन परिसर के समीब टेंट लगा कर रह रहे लावारिस वे जरूरत मंदों लोगों के बीच गर्मकपड और भोज इनका वित्रन किया वही थंड से बचने के लिए गर्मकपड़े पाकर लोगों के चहरे पर खुशी देखी गई कुमल कुमारी ने बताया कि लोगों को थंड में ठी टूटते देखकर काफी बुरा लगता है ऐसे लोगों के लिए सरकार को और अच्छी वेवस्था करनी चाहिए वही रेंट शेल्टर में मिलने वाली सरकारी सुविदाए उन लोगों के लिए काफी नहीं है जिलादिकारी सुबरत कुमार से ने एडियम राजेश जहर राजा के साथ शनिवार को रेफ्रिल अस्पताल का निरिक्शन किया इस दोरान डियम ने ओपीडी कक्ष सहित अस्पताल में मिल रही सभी सुविदाओ का जाइसा लिया और मरीजों से बातचीत की निरिक्शन के दोरान जिलादिकारी ने स्वास प्रवंदक चंदन कुमार को अस्पताल में मिल रही सुविदाओ को दुरुस्त करने के निर्देश दिये मौके पर प्रभारी चिकित्सा पतादिकारी उशा कुमारी, एडियम राजेस जहर राजा, सहित, अनिय अनिकारी और अस्पताल कर्मी मौझूद रहे दस साइट है पुरे जिले में जहां पर होगा बता दे कि भीदिया पैक्स के किसानों से 3 जनवरी से धान की खरीदारी करने की तिथी निर्धारित की गई थी पर बिना पूर सूचना के अच्छानक 15 जनवरी से धान की खरीदारी बंद करने की घोशना कर दी गई इस बीच भी चौलियों से धान खरीद लिया गया जिससे किसानों में काफी आक्रोश है किसानों ने बताया कि BCO किसानों का फोन रिसीव भी नहीं करते साथ ही उन्होंने आरोप लगाया कि खेसर पैक्स अध्यक्ष जीतेंद्र कुमार सरकार के कानूनों को जेब में रखकर अपना अलग-अलग कानून चला रहे है किसानों ने बीडियों से BCO के मनमानी की जांच करने और समस्या के समधान की मांग की है वहीं बीडियो विकास कुमार ने बताया कि मामले की तहकीकात के बाद ही कुछ कहा चा सकता है अंत में चलते चलते एक बार फिर से नजर डालते हैं आज के हैड्लाइंस पर देश भर में कोवीड टीका करन अभ्यान की हुई शुरुवात हागलपूर में डीएम ने फ्रेंट लाइन वरकरों का फूल देकर बढ़ाया होस्ला राज्य में ट्रक मालिकों की अनिशत कालीन हर्ताल जारी श्रकों के चक्का जांग से विवसाई प्रभावित पदबार ग्रहन करते ही एक्षन में दिखे बी ए यू के कुलपती कहा बिहार के किसानों को सामुदाई की रेडियो से मिलेगी खेती बाड़ी की जानकारी दूर विवसाई हत्याकान मामले में आरोपी के परीजनों ने निस्पक्ष जांच की की मांग सड़क जाम कर किया प्रदर्शन और भाजपा के राष्ट प्रवक्ता पहुंचे भागलपुर बिहार विधान परिसत का उमिद्वार बनाई जाने पर कारिकरताओं नहीं जताई खुशी आज के बुलेटिन में इतना ही नमस्कार